नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। देश में तेजी से फैल रहे कोरोना संकट के बीच केंद्र सरकार ने कोरोना वॉरियर्स को मिलने वाले 50 लाख रुपए के बीमा योजना को वापस ले लिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने इसको लेकर राज्य सरकारों को भी पत्र लिखा। स्वास्थ्य सचिव ने ये पत्र 24 मार्च को लिखा था, लेकिन अब सामने आया है। दरअसल सरकार ने पिछले साल प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बीमा योजना की शुरुआत की थी। इसके तहत कोरोना मरीजों के इलाज कर रहे स्वास्थ्य कर्मियों का 50 लाख रुपए तक का बीमा कवर किया गया था। अगर ड्यूटी के दौरान किसी स्वास्थ्य कर्मी की मौत हो जाती है तो उनके परिवार को 50 लाख रुपए तक की सुरक्षा मिलती है। 24 मार्च को राज्यों को लिखी चिट्ठी में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने लिखा, इस बीमा योजना को शुरू में 90 दिनों के लिए लागू किया गया था, लेकिन बाद में इसे बढ़ाकर 24 मार्च 2021 तक कर दिया गया। उन्होंने लिखा कि कोरोना के इस दौर में इस योजना ने ड्यूटी के दौरान जान गंवाने वाले स्वास्थ्य कर्मियों के परिवार को राहत देने का काम किया। इस लेटर में इस बीमा योजना को बढ़ाने की बात नहीं कही गई है। इसका मतलब हुआ कि 24 मार्च 2021 को यह योजना खत्म हो गई। हालांकि अब स्वास्थ्य मंत्रालय ने ट्वीट कर बताया कि इस योजना के तहत 24 अप्रैल 2021 तक बीमा क्लेम कर सकते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह भी बताया कि कोरोना वॉरियर्स के लिए सरकार जल्द ही दूसरी बीमा योजना लाने की तैयारी कर रही है। स्वास्थ्य सचिव के मुताबिक इस योजना के तहत अब तक दो सौ सत्तासी क्लेम या तो अप्रूव हुए हैं या फिर उनका भुगतान कर दिया गया। हालांकि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अनुसार 736 डॉक्टर ड्यूटी के दौरान अपनी जान गंवा चुके हैं। आईएमए के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर रवि वानखेड़कर ने बताया कि 736 में से सिर्फ दो सौ सत्तासी डॉक्टरों के परिवार को ही बीमा की रकम दी गई। हालांकि सरकार की तरफ से इस बात की कोई जानकारी नहीं दी गई कि ड्यूटी के दौरान कितने डॉक्टरों की जान गंवानी पड़ी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।